आज में आपको ऐसी कुछ माहिती देता हूँ, जो ऐसी ही अध्वुत आउशदियां हैं और अपने स्वहमपाक धर के बिल्कुल नज्दीत में उपलफ हैं। उन्में से एक आउशद है, उसका नाम है तुल्सी। तुल्सी हम सबके धर में हैं, ऐसा कोई धर शायद नहीं मिले जहां तुल्सी ना हो। तुल्सी दो प्रकार की होती है, एक तुल्सी ऐसी है जिसको हम लोग कहते है राम तुल्सी और एक है जिसको हम कहते है श्याम तुल्सी। राम तुन्सी का ऐसा होता है कि उसका रंग हल्का हरा होता है, light green, और जो श्याम तुन्सी है उसका रंग बहुत जहरा हरा होता है, dark green, कभी-कभी वो दिखने में ताली भी दिखाई लेती है, इसलिए उसको श्याम तुन्सी कहते हैं, तो ये जो श्याम तुन्सी है, इसी के और शबीय गोन है, राम तुलसी में ज्यादा और शबीय गोन नहीं है तो घर में लगानी हैं आपको, तो हमेशा सोच विचार कर श्याम तुलसी ही लगाईए, तुलसी की विशेष्टा ये है कि ये कभी भी लगाई जा सकते हैं, साल के किसी भी महिने में आप इसका रूपन कर सकते हैं, और दूसरी विशेष्टा ये है कि ये सभी समय मिलती है, कोई भी समय में आपको ये मिलती है तो आप गंबले में लगा सकते हैं, घर में लगा सकते हैं अब ये जो श्याम तुलसी है, इसके क्या-क्या उपयोग आप कर सकते हैं इसका सबसे बड़ा उत्योग है किसी भी तरह के बुखार को समाप्त करने जोर, fever, किसी भी तरह का fever आपको है viral fever है, bacterial fever है या टाइफाइट का बुखार आगया आपको या सरदी जुकाम के कारण कोई बुखार आगया या करी बार ऐसा होता है कि शरीर से बहुत ज़्यादा श्रम किया बहुत काम किया, तो भी बुखार आसकता है तो किसी भी तरह के बुखार को तोड़ने में श्याम तुनसी का बहुत बड़ा योगदान है इतना बड़ा योगदान है जो शायद किसी दूसरी चीज का नहीं है तो आप इसको हमेशा घर्म रखे और किसी भी तरह का भुखार आए तो इसका भर्पूर उप्योग करें इसका उप्योग करमे का तरीका बहुत सरल है 15-20 पक्ते इसके तोरिये श्याम तिलसी के चट्मी बनाके उसका रस्यकाल लीजे इस रस्को गरम कर दीजे इसमें थोड़ा गुर मिला दीजे और अगर आप शहद खा सकते हैं मद खा सकते हैं तो थोड़ा सा मद मिला दीजे और इस रस को मद के साथ मिलाकर नहीं तो गुर के साथ मिलाकर एक एक चमत सुबह दुपर शाम अगर लेंगे तो किसी भी तरह के बुखार को तोड़ सकते अंग्रेजी की दवा पैरा सीता मोल जो काम करते है वही काम ये तुलसी करते है बहुत अधूर तुलसी का सबसे बड़ा उप्यूग है किसी भी तरह के बुखार को तोड़ने में अगर 104 डिग्री 105 डिग्री बुखार आ गया है तो तुलसी का काहा बना के दीजिए बुखार तुरंत 105 से 102 ए101 पे आ जाए काहर कैसे बनाना है तुलसी के पत्रे 15 डिश तोड़कर पानी में डाद दीजिए आधा कप पानी में खूँ उबा लिये इस पानी को इतना उबालिय कि ये आधा रह जाए फिर इस पानी में थोड़ा गुर मिला दीजिए और गुर मिलाकर पीने लायक जितना गरम है इतना इसको तना के पी लिचे तो ये पाहा है तुलसी का इस काढ़े से कितना भी खराब से खराब बुखार है तुलसी में बुखार तोड़ने के इसी तुलसी का बहुत ज़्यादा सदुपयोग सभी माताएं कर सकती है मासित पाड़ी से जुड़ हुए एक बहुत खराब रोग में इस तुलसी का बहुत अच्छा उपयोग होता है सफेद पानी आना पांडरे पानी की शिकायत जिसको हम सब लोग आजकल बहुत परेशान है काफी माताओं को ये तक्रीफ आजकल हो रही है तो पांडरे पानी जाने की शिकायत जिनको है अंग्रेजी में जिसको लिकोरिया कहते है इसकी सबसे अच्छी आउशब है यही तुलसी, श्याम तुलसी, इस श्याम तुलसी का भरबूर उप्योग करी है, आपको इस भीमारी से बिल्कुल आसानी से लिजात बें जाएगा, इसको लेना कैसे है, तरीका मैंने बताया है तो इसका काहा बना के ले सकते हैं, यही तो माताओं को ज्यादा दिनों की यह शिकायत है, श्यात प्रबर की लिकोरिया की, उनको इस तुलसी के रस के साथ थड़ी शक्तर जरूर खानी चाहिए, तो जिन्द भी भर के लिए आपके यह बीमारी खतम हो जाए, तुबारा कभी नहीं आए, इस तुलसी का दूसरा सबसे बड़ा उप्योग, इसी तुलसी का एक तीसरा उप्योग भी है, बुजुर्गों को जो अधिक उम्र के व्यक्ति हो गए हैं, जिनको पेशाग की अक्सर शिकायत आती है, बून-बून पेशाग आती है, भूलकर पोजी भी पेशाग में आती, लगवी के लिए जाते हैं, लेकिन लगवी नहीं होती, कई बार ऐसा सेंसेशन आ जाता, होती हैं तो एक दो बून होती हैं, आगे नहीं होती, ऐसे सभी भुजुर्ग नागरिकों के लिए, व्रद्धों के लिए भी इस तुलसी का अध्वुत उप्योग है, परीका मैं ने बता दिया, एक हैं, या त लगते क्या के किंपर हैं, कोंडा, ये बहुत हो गया, डेंड्रफ हो गया, खुजली बहुत आ रही है, तो यही श्याम तुलसी का रस निका लिए, चट्नी बना कर, और ये बाल में लगा लिए, एक तास के बाद बाल को धो दीजे, सब कोंडा निकाल लिए, डेंड्रफ आपका इंसम ठीक कर देती है, और इस तुलसी का एक अच्छा उपयोग है, कभी माताओं को मासिक पाड़ी के समय बहुत जास्ती रट जाने की शिकायत है, आपको तीम दिन रट जाना चाहिए, लेकिन पांच दिन जा रहा है, साथ दिन जा रहा है, कभी कभी तस दिन जा तो यही तुलसी का रज पी लिजे, रट को तुरंग बंद करते हैं, बहुत अधूत है, इस एक तुलसी का मैंने देखा है, अपने शरीर की कम से कम 25 से 30 बिमारियों में इसका प्रयोग हम कर सकते हैं, बच्चों के लिए इसका बहुत अच्छा उपयोग है, करी बार ऐसा ह जनतु हो जाते हैं, अग्तर ऐसी परशानी उनको आती है, कि आप तो बहुत अच्छा खाना खिलाते हैं, लेकिन वो सब खाना उनके जनतु खा जाते हैं, शरीर को नहीं लगता, अगर ऐसी जरादी संभावना लगे कि बच्चों को शरीर में जनतु है, तो यही तुलसी क रस और उस काड़े से जंतु सब निकल जाते हैं इस तुलसी का बहुत बहुत अच्छा उपयोग कई कई बीमारियों में आप कर सकते हैं और एक आखरी बीमारी शरीर को कहीं पर कोई धाव हो गया ब्रह जिसको पैसे और इतना ध्वैंकर घाव हो गया कि भरता नहीं उसमें स लसी भी निकलती है उसमें से रख्य भी निकलता है गाव बरता नहीं है तो यह जो तुलसी की चत्नी बना के आप लगा दें तो खराब से खराब गाव बर जाता है तो यह तुलसी अपने घर में जरूर रखे कम से कम स्वेंपाख घर के नजदीद रखे गंले में लगा कर और घर में थोड़ा बड़ा पगीचा है तो जाड़ा बड़े इनासे में लगा के रखे बहुत काम आएगे